नमस्कार, आदाब। मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के वीडियो में बात करेंगे उल्टी को रोकने के लिए यूज़ की जाने वाली syrup ondensetron के बारे में। जानेंगे डिटेल में कि इसे किस प्रकार के उल्टी में यूज़ किया जाता है, कितने डोज में लेनी चाहिए, क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। सबसे पहले ondensetron syrup के जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में जान लेते हैं। तो ondensetron ओरल सस्पेंशन एक एंटी इमेटिक ग्रुप की दवा है जो 5HT3 antagonist होता है। यह vomiting के सिग्नल को एन टी एस और सी टी जेड तक पहुंचने नहीं देता है, जिससे vomiting नहीं होती है। बात कर लेते हैं इसके यूज़ के बारे में। तो इसका use chemotherapy induced vomiting, radiotherapy induced vomiting तथा post operative vomiting में प्रमुख रूप से किया जाता है। अगर किसी बच्चे को chemotherapy मतलब कैंसर का इलाज चल रहा हो, radiotherapy यानी बॉडी में रेज डालकर ट्रीटमेंट की जा रही हो, तो बॉडी में सीरोटोनिन का लेवल बढ़ जाता है, जिससे vomiting या नोजिया होने लगता है। तो इस chemotherapy induced vomiting और radiotherapy induced vomiting में इस दवा का यूज़ प्रमुख रूप से किया जाता है। अगर किसी को ऑपरेशन हुआ हो तो उससे पहले एनेस्थेसिया दिया जाता है, जिससे बॉडी सुन्न हो सके। तो इस कंडीशन में भी नोजिया या vomiting होने का चांसेस रहता है। तो इस अवस्था में एनेस्थेसिया देने से पहले ondensetron दिया जाता है। अगर किसी बच्चे को स्टोमक में इन्फेक्शन के कारण उल्टी हो रही हो तब भी इस ondensetron syrup का यूज़ किया जाता है। अगर किसी बच्चे को पेन किलर दवाइयाँ लेने पर उल्टी होने लगती है तब भी इस दवा का यूज़ किया जाता है। किसी भी कारण से उल्टी हो रही हो तो यह ondensetron syrup काफ़ी प्रभावी होती है। यह ondensetron टैबलेट, syrup, suspension और इंजेक्शन फॉर्म में अवेलेबल होता है। इस वीडियो में हम लोग syrup और सस्पेंशन फॉर्म के बारे में बात करेंगे। अब बात कर लेते हैं ondensetron सस्पेंशन और syrup को किस ब्रांड नेम से खरीद सकते हैं, जो मोस्टली मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल रहता है। तो कुछ पॉपुलर है जैसे Ondem suspension, Emeset suspension, Vomikind oral suspension, Zofer syrup etcetera. हो सकता है आपके एरिया में कोई अन्य ब्रांड नेम से मिले या डॉक्टर कोई अन्य ब्रांड सजेस्ट करे। आप कोई भी ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि इसका एक्टिव कंस्टिट्यूएंट ondensetron ही हो। अब इसके स्ट्रेंथ की बात करें तो यह टू एम जी पर फाइव एम एल के स्ट्रेंथ में बनाई जाती है। जब भी बच्चे को पाँच एम एल syrup या सस्पेंशन दी जाती है तो उसके बॉडी में टू एम जी ondensetron दवा पहुंचती है।
अब इस दवा के डोजेज के बारे में जान लेते हैं कि कितनी मात्रा में इसे लेनी चाहिए। तो इसका डोज डिजीज़ और बॉडी वेट के अनुसार अलग-अलग होती है। सबसे पहले डिजीज़ के अनुसार डोज जान लेते हैं। तो अगर किसी बच्चे को chemotherapy या radiotherapy चल रहा हो और उसका उम्र चार साल से आठ साल तक हो तो उसे फोर मिलीग्राम दिन में तीन बार दी जाती है। उसे chemotherapy होने से आधे घंटे पहले दी जाती है ताकि उसके दौरान उल्टी न हो। अगर किसी बच्चे को किसी सामान्य कारण से उल्टी हो रही हो तो उस बच्चे के बॉडी वेट के अनुसार डोज दी जाती है, जिसे 0.13 मिलीग्राम से लेकर 0.26 मिलीग्राम पर केजी पर डे कैलकुलेट करके दी जाती है। तो इस तरीके से इस दवा का डोज तय किया जाता है। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकती है। तो जनरली सर दर्द होना, एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट होना, स्किन रैशेस होना हो सकता है। ये या इसके अलावे कोई भी साइड इफ़ेक्ट दिखे तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। ये थी जानकारी ondensetron syrup और सस्पेंशन के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।